लोग सीखेंगे कि कल के दिन bank nifty और निफ्टी के कौन से ऑप्शन में बेस्ट ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगा और कल के दिन लॉस होने की सबसे ज़्यादा संभावना क्यों क्रिएट हो रही है, टाइम एनालिसिस हमें ऐसा क्या पॉइंट इंडिकेट कर रहा है, ये सभी बातों को इस वीडियो में एक लॉजिक के साथ एक्सप्लेन करके बताऊंगा, तो, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं bank nifty का एनालिसिस। कल के एनालिसिस के वीडियो में मैंने आपको एक बात क्लियर कट बताई हुई थी कि जब तक bank nifty इस पॉइंट के ऊपर डेली कैंडल का एक क्लोज नहीं दे देता तब तक हम लोगों को शॉर्ट कवरिंग का अपसाइड का मोमेंटम नहीं मिलेगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि मार्केट में जो चौवालीस हज़ार का इंपॉर्टेंट लेवल बन चुका है ओपन इंटरेस्ट के डेटा के हिसाब से, उस इंपॉर्टेंट लेवल के करीब प्राइस एक्शन के भी दो लेवल का इंटरसेक्शन हो रहा है। मतलब ये एक ट्रेंड लाइन यहाँ पर मिला रहा है और यहाँ पर ऊपर की साइड में एक रेजिस्टेंस लेवल भी मिल रहा है। तो जब तक एक कैंडल इसके ऊपर bank nifty का क्लोज नहीं दे देता मार्केट में बड़ा अपसाइड का मोमेंटम नहीं देखने को मिलेगा। अभी जो टाइम एनालिसिस मैंने किया हुआ है, ये टाइम एनालिसिस मुझे क्या इंडिकेट कर रहा है, कल के दिन ग्यारह बजे तक का मैंने आपके लिए टाइम एनालिसिस करके रखा हुआ है। तो ग्यारह बजे तक मार्केट में कोई भी क्लियर कट ट्रेंड नहीं रहने वाला, मतलब मार्केट जो रहेगा अप और डाउन ये दोनों साइड के मोमेंटम हम लोगों को दिखाएगा। इस अप और डाउन मोमेंटम में ज़्यादा आपको प्रॉफिट मिलने की आशंका नहीं है, तो इस रेंज बाउंड मोमेंटम को आपको अवॉइड करना ही बेटर रहेगा। इस रेंज बाउंड मोमेंटम में अगर आप ऑप्शन बायर की तरह ट्रेड करोगे तो हाई प्रोबेबिलिटी है कि आपका लॉस और भी बढ़ने की प्रोबेबिलिटी यहाँ पर दिखाई दे रही है। तो मार्केट में क्लियर कट ट्रेंड अगर हम लोगों को मिल जाएगा तभी ट्रेड करने में पॉइंट है। तो चलते हैं पंद्रह मिनट चार्ट के ऊपर। पंद्रह मिनट का चार्ट हम लोगों को क्या इंडिकेट कर रहा है, तो यहाँ पे आपके सामने मैंने अभी bank nifty का जो पंद्रह मिनट का चार्ट लगाया हुआ है, इस पंद्रह मिनट के चार्ट को ठीक से समझने की कोशिश कीजिए। मार्केट जो है वो कंप्लीटली रेंज बाउंड सिनेरियो में है। इस लेवल के नीचे मार्केट तो आ गया, लेकिन चौवालीस हज़ार के नीचे मार्केट जितना टाइम सस्टेन रहेगा तभी मार्केट में एक डाउनफॉल देखने को मिल सकता है। अगर कल के दिन मार्केट जो है वो मार्केट इस लेवल को डाउन साइड की तरफ ब्रेक करेगा तो हम लोगों के लिए एक फॉल देखने को मिल सकता है, लेकिन ये फॉल जो है वो ग्यारह बजे के बाद आएगा तो हम लोगों के लिए बढ़िया अपॉर्चुनिटी रहेगा, उसमें कंफर्मेशन थोड़ा ज़्यादा रहेगा। तो इस केस में हम लोग चौवालीस हज़ार का जो पुट है वो चौवालीस हज़ार के पुट को यहाँ पर बाय कर सकते हैं। पुट को बाय करने के बाद अपना जो स्टॉप लॉस निकल के आएगा यहाँ पर साठ से सत्तर पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा। ऊपर ऊपर नीचे की साइड में ये जो है ये लेवल अपना पहला टारगेट यहाँ पर दिखाई दे रहा है और ये जो लेवल है ये हमारा सेकंड टारगेट यहाँ पर निकल करके आ रहा है। इस ट्रेड के पीछे का प्राइस एक्शन का लॉजिक यह है कि मार्केट ने मल्टीपल बार इस लेवल को टेस्ट किया हुआ है और फिर कल के दिन भी यहाँ पर ब्रेकआउट मिलेगा तो अपॉर्चुनिटी अच्छा रहेगा। अभी देख लेते हैं कि मार्केट अगर गैप अप के साथ खुलेगा तो क्या करना पड़ेगा। मार्केट अगर गैप अप के साथ भी खुलता है तो ट्रेड करना यहाँ पर अवॉइड कीजिए, क्योंकि मार्केट ने यहाँ पर एक रेंज बनाया हुआ है। अगर कल के दिन मार्केट इस रेंज को भी ब्रेक करेगा तो ऊपर की साइड में हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस का लेवल यहाँ पर निकल करके आ रहा है। तो ये रेंज ब्रेक होने के बाद ओपन इंटरेस्ट का डेटा क्या कहता है ये हमें देखना पड़ेगा और फिर उसके बाद टाइम एनालिसिस क्या इंडिकेट कर रहा है, ये दोनों पॉइंट को कंसिडर करके हम लोग यहाँ पर ट्रेड करने की कोशिश करेंगे।
अभी देख लेते हैं कि bank nifty के बाद निफ्टी में किस तरीके का सिनेरियो यहाँ पर डेवलप होते जा रहा है। अगर आप देखोगे तो पिछले सात आठ दिनों से मार्केट जो है एक रेंज बना रहा है। ये रेंज बाउंड जोन में बहुत सारे ऑप्शन बायर जो है वो ऑप्शन बायर को यहाँ पर लॉस एक्सपीरियंस करना पड़ रहा होगा। तो कितने लोगों ने पिछले सात आठ दिनों में यहाँ पर लॉस एक्सपीरियंस किया हुआ है, वीडियो के कॉमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिए। अभी ये जब तक ये range bound phase either upside की तरफ या डाउन साइड की तरफ ब्रेक नहीं हो जाता तब तक एक बड़ा मोमेंटम हम लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। अभी यहाँ पर आपको कौन से पॉइंट के ऊपर फोकस करना है पहले उसको समझने की कोशिश करते हैं। बहुत सारे लोगों को अभी भी टाइम एनालिसिस के बारे में कंफर्मेशन नहीं लेने को आ रहा है तो उनके लिए थोड़ी दिक्कत हो रही है। सबसे पहले मैंने यहाँ पर आपको बताया हुआ था दस बजकर सोलह मिनट पर कि आज के दिन मार्केट में बड़ा मोमेंटम एक्सपेक्ट मत कीजिए। वही को रिपीट किया था मैंने यहाँ पर आपको डेढ़ बजे के करीब कि आज के दिन एक बड़ा मोमेंटम आपको देखने को नहीं मिलेगा। जब आपको टाइम एनालिसिस के थ्रू पता चलता है कि मार्केट में बड़ा मोमेंटम होने वाला है या नहीं होने वाला, तो उससे क्या हो जाता है आप लोग रेडी रह पाते हो। जिस दिन आपको पता रहेगा कि मार्केट में बड़ा मोमेंटम नहीं होने वाला तो हम लोग एज अ ऑप्शन बायर हम लोगों को क्वांटिटी कम करना चाहिए और क्वांटिटी कम करने के साथ साथ टारगेट भी हम लोगों को कम रखना चाहिए। तो ये हमारे लिए स्ट्रैटेजी बेस्ट काम करेगी। अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मॉर्निंग सेशन में मैंने आपको दस बजकर सोलह मिनट पर बताया हुआ था कि मार्केट में एकदम स्लाइटली अपसाइड का मोमेंटम आपको देखने को मिलेगा। अभी स्लाइटली अपसाइड का मोमेंटम अगर आप देखोगे तो इसी पॉइंट से मार्केट ने एक अपसाइड का मोमेंटम दिखाया, लेकिन यहाँ पर भी आप अगर आप ऑप्शन बायर की तरह ऑप्शन बाय करते हैं, कॉल कॉल ऑप्शन को बाय करते हैं, तो यहाँ पर आपको ज़्यादा मुनाफा नहीं होता क्योंकि मार्केट रुक रुक के ऊपर गया है। इस तरीके के मार्केट में ज़्यादा बेनिफिट आप लोगों को नहीं होता। फिर मैंने आपको बताया हुआ था कि यहाँ पर साढ़े तीन बजे के बाद जो है वो साढ़े तीन बजे तक भी मार्केट बुलिश ही रहने की प्रोबेबिलिटी है और वहाँ पे भी बड़ा मोमेंटम हम लोगों को देखने को नहीं मिलेगा। अभी ये एनालिसिस को रीड करते समय बहुत सारे लोगों को दिक्कत आती है। सबसे पहले अगर हम लोगों को देखना है कि टाइम एनालिसिस हमें क्या इंडिकेट कर रहा है, टाइम एनालिसिस एक तो पहले इंडिकेट करेगा कि मार्केट में एक ट्रेंडी मोमेंटम आएगा या नहीं आएगा, फिर उसके बाद इंडिकेट करेगा कि मार्केट में रेंज बाउंड मोमेंटम आएगा या नहीं आएगा। अगर ट्रेंडी मोमेंटम आता है तो आइदर अपसाइड का या फिर डाउन साइड का मोमेंटम आ सकता है, और अगर रेंज बाउंड मोमेंटम आता है तो मार्केट इस तरीके का रेंज यहाँ पर डेवलप करता है। ये रेंज का जो रेंज का जो हायर और लोअर पॉइंट है वो बड़ा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है। तो जब भी मार्केट में हमें इंडिकेट हो रहा है कि मार्केट एक हल्का सा अपसाइड का मोमेंटम देगा तो उस केस में हम लोगों को वेट करना है कि मार्केट एक सपोर्ट लेवल पर आ जाए और फिर उस सपोर्ट लेवल से हम लोग यहाँ पर बाइंग के बारे में एकदम छोटे क्वांटिटी के साथ सोच सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप सुबह के सेशन को देखोगे तो ये कल का जो क्लोजिंग प्राइस का, उस क्लोजिंग प्राइस के करीब मार्केट में सपोर्ट लिया हुआ था, तो यहाँ से एक अपसाइड का मोमेंटम दे दिया। फिर डेढ़ बजे के बाद मैंने जब आपको अपडेट किया हुआ था कि मार्केट अपसाइड का मोमेंटम दे देगा, तो आपको एटलीस्ट इस पॉइंट की तरफ तक वेट करना चाहिए था क्योंकि यही इंपॉर्टेंट सपोर्ट था। यहाँ पर मान लो कि यहाँ पर मैंने अपडेट दे दिया कि एक अपसाइड का मोमेंटम देगा, तो आपको यहाँ तक वेट करना पड़ेगा और यहाँ पर बाइंग का अपॉर्चुनिटी ढूंढोगे तभी वो आपके लिए काम करेगा।
ये जो प्राइस एक्शन है, ये प्राइस एक्शन को अगर आपको ओपन इंटरेस्ट के डेटा के साथ और टाइम एनालिसिस के साथ क्लब करना सीखना है तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को लाइक करके कमेंट सेक्शन में मुझे बता दीजिए। तो इसका एक लाइव सेशन हम लोग YOUTUBE के ऊपर रखेंगे और फिर आपको इसको समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से आपको इसको यूज़ करना है। अभी देख लेते हैं कि कल के दिन क्या होने की प्रोबेबिलिटी है। तो अभी आपके सामने मैंने डेली का चार्ट लगाया हुआ है। डेली का चार्ट हम लोगों को क्लियर कट इंडिकेट कर रहा है कि मार्केट जो है वो एक रेंज बाउंड मोमेंटम में फंसा हुआ है। तो इस रेंज बाउंड मोमेंटम को ब्रेकआउट के बगैर हम लोगों को एक बड़ा मोमेंटम देखने को नहीं मिलने वाला। कल के दिन का यहाँ पर चार्ट लगाते हैं कि कल के दिन मार्केट क्या होने की प्रोबेबिलिटी है। अभी आपके सामने मैंने पंद्रह मिनट का चार्ट लगाया हुआ है। तो जैसे मैंने आपको अपडेट किया हुआ था कि मार्केट जो है वो मार्केट यहाँ पर बड़ा मोमेंटम आज के दिन नहीं दिखाने वाला। तो अगर आप आज के दिन के हाई को और लो को निकालते हो तो आपको समझ में आ जाएगा कि ऊपर की साइड में 19,440 के करीब मार्केट लगाया हुआ है और नीचे की साइड में 390 के करीब का, मतलब सिर्फ और सिर्फ 50 पॉइंट का मोमेंटम हम लोगों को यहाँ पर देखने को मिल चुका है। तो ये बेनिफिट होता है टाइम एनालिसिस करने का। जब आप टाइम एनालिसिस करोगे तो आपको पता चलेगा कि बड़ा मोमेंटम कब हो सकता है और उसके पीछे का रीज़न क्या है। और जब आप लोगों को पता चलेगा कि बड़ा मोमेंटम नहीं होना है तो सिंपली आप ट्रेड मत कीजिए, या फिर अगर आप ट्रेड भी करते हो तो बहुत ही कम क्वांटिटी के साथ और कम टारगेट के साथ ट्रेड कीजिए। अभी कल के दिन का मोमेंटम कैसे रहने की प्रोबेबिलिटी है पहले इसको समझने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, टाइम एनालिसिस करते हैं। तो टाइम एनालिसिस हम लोगों को इंडिकेट करेगा कि मार्केट में क्या हो सकता है। तो कल के दिन का मैंने ग्यारह बजे तक का टाइम एनालिसिस किया हुआ है। तो ये हमें इंडिकेट करता है कि मार्केट में अप और डाउन दोनों साइड के मोमेंटम देखने को मिल सकता है और इस अप और डाउन मोमेंटम में ज़्यादा ज़्यादा बड़ा मोमेंटम नहीं होने वाला। तो कल के दिन भी मार्केट में ग्यारह बजे तक जो है नो बिग मूव आपके लिए है। तो अगर इस तरीके का आपको पहले से ही पता चल जाएगा तो आपके लिए ट्रेडिंग बहुत ही आसान हो जाएगा। तो इस एनालिसिस को कल के दिन चेक कीजिए कि मार्केट इस तरीके से बिहेव करता है कि नहीं करता है। और जैसे ही मार्केट में नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी डेवलप हो जाएगा तो ग्यारह बजे के बाद अपने इस फ्री वाले चैनल में मैं अपडेट कर दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने डाला हुआ है। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा है तो इसको लाइक कीजिए और अपने YOUTUBE चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन का बटन दबा दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट एजुकेशनल वीडियो में। Thank you very much.